इस समय शोशिल मीडिया पर उत्तर प्रदेश पुलिस बिभाग द्वारेक्चटी जम कर वारिल हो रही है जिसमें कहा गया है कि यूपी पुलिस में आउटसोर्सिंग से भरती पर विचार विमर्ष किया जा रहा है ये चिठी एडीजी स्थापने की और से जारी की गई है हलाकि देर रात पुलिस ने इस पर इस पश्टी करण जारी किया और कहा कि ये पत्र गलती से जारी हो गया है अब इस मामले पर सपा सुप्रीमो अखलेश यादव की चुनाव प्रचार के दोरान की एक वीडियो वारल हो रहा है जिसमें अखलेश यादव ने पुलिस महकमे में अगनी वीर जैसी योजना लागू होने की अश्रंका जताई थी इस पत्र के सामने आने के बाद सोशल मीडिया पर चर्चाओ का बाजार गर्म हो गया है दरसल यूपी से लोग सभा चुनाव में 37 सीटे जीतने वाले सपा सुप्रीमो अखलेश यादव ने पुलिस की और से गलती सेज़ारी लेटर पर निशाना साधिते हुए कहा मैंने चुनाव के दारान ही आगा किया था कि सेना में अगनी वीर बनाने के बाद अगला नंबर यूपी पुलिस के जवानों का है भाच्बा सेना को अगनी वीर बनाने के बाद अब उत्तर प्रदेश पुलिस को भी अगनी वीर बनाने जा रही है उस दिन मेरी कही हुई बात सत्य हो गई है यूपी पुलिस में सम्विदा पर उपनिरिक्षक लेखा के पदों को भरने की बात हो रही है इस पर सपानेता और अमेटकर नगर के सांसत लाल जी वर्मा ने लिखा सेना को अगनी वीर बनाने के बाद अब यूपी पुलिस को भी अगनी वीर बनाने जा रही है उतर प्रदेश सरकार अकलेश यादव ने चुनाव के दोरान ही चेताया था कि ये सरकार सेना को अगनी वीर बनाने के बाद यूपी प्रदेश पुलिस को भी अगनी वीर बना देगी राश्ट्री अध्यक्ष का संधे सही निकला अब यूपी सरकार सब इंस्पेक्टर के पदों को सम्विदा पर भरती करने का विचार कर रही है वहीं चुठी प्रसारित होने के बाद यूपी पुलिस ने एक सफाई जारी की पुलिस के और से कहा गया है कि शूशल मीडिया में पुलिस बिभाग में आउट्सोर्सिंग के संबंद में एक पत्र प्रसारित हो रहा है इसके बारे में अवगत कराना है कि ये पत्र तूटी वंश जारी हो गया है पुलिस बिभाग में चतुर्त श्रेणी करमचारियों की आर्ट सोर्सिंग की विवस्था पूर से चल रही है इस समन में पत्र जारी किया जाना था जो कि तुरूटिव अंश मिनिस्ट्रीलियर स्टाफ के लिए जारी हो गया है ऐसा कोई प्रस्ताव पुलिस बिभाग और शासर इस तर पर विचारत ही नहीं है ये पत्र गलती से जारी हो गया है इसे निरस्थ कर दिया गया है फलहाल इस पूरे मामले पर भाजपा की और से अभी तक कोई प्रतिकरिया सामने नहीं आई है